आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, आज का हमारा क्वेश्चन है जीन्स होते हैं हमारे पास चार ऑप्शन है। सबसे पहला है आकारकीय इकाई, दूसरा आनुवांशिक इकाई, तीसरा आधारीय इकाई, चौथा सभी इकाइयाँ। ठीक है, तो जीन्स क्या होते हैं अगर हम बात करें यहाँ पर, ठीक है, जीन्स, तो अगर हम इसका परिभाषा समझें तो जीन्स जो होता है वो डीएनए का सक्रिय भाग होता है। ठीक है, क्या होता है? सक्रिय भाग, जो कि अधिकतर क्या बनाते हैं, प्रोटीन बनाते हैं। और कुछ ऐसे कुछ ऐसे जीन होते हैं जो नॉन प्रोटीन कोडिंग होते हैं, मतलब प्रोटीन नहीं बनाते हैं। ठीक है, तो डीएनए का सक्रिय भाग जिसे हम जीन्स बोलते हैं, और इसी इसी को हम कह सकते हैं क्या होते हैं, ठीक है, अनुवांशिकता के वाहक होते हैं। ठीक है, क्या होते हैं? अनुवांशिकता। अनुवांशिकता का मतलब जो जो जनक का लक्षण होता है, ठीक है, वो संततियों में इन्हीं के द्वारा लाया जाता है। ठीक है, तो अनुवांशिकता का वाहक कौन होता है, ठीक है, यहाँ पर जीन्स। तो इसलिए इसको हम कह सकते हैं, ठीक है, ये जीन्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, अनुवांशिक के इकाई होते हैं। मतलब जो अनुवांशिकी हम पढ़ते हैं, ठीक है, इसमें हम ये लक्षण पढ़ते हैं कि कौन सा लक्षण जनक से संतति में जा रहा है, ठीक है, इन सब का अध्ययन ही अनुवांशिकी कहलाता है। ठीक है, तो अनुवांशिक का इकाई कह सकते हो, ठीक है, अनुवांशिक इकाई कह सकते हो किसी किसको, जीन्स को, ठीक है, जिससे कि यहाँ पर जो जनक के लक्षण होते हैं, ठीक है, वो संततियों में किस तरह से जा रहे हैं, इस सब के बारे में अध्ययन है यहाँ पर। ठीक है, तो हम कह सकते हैं जीन्स होते हैं अनुवांशिकता का इकाई या अनुवांशिकता का वाहक बोल सकते हैं इसे हम। ठीक है, इसके द्वारा जो जनक के समस्त लक्षण होते हैं वो संतति में जाते हैं, मतलब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में हम कह सकते हैं कि इन्हीं के द्वारा जो लक्षण होते हैं वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंच जाते हैं। ठीक है, तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन हमारा सही होगा। सबसे पहला है आकार की इकाई, मतलब जो कह सकते हो हमारा कह सकते हो संरचनात्मक इकाई होता है जो जिससे कि हमारे शरीर बनी होती है। ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। ये भी होते हैं लेकिन आकार आकार की रासायनिक सब सब इकाइयों का कह सकते हो यहाँ पे कॉम्बिनेशन जीन्स हो सकता है। ठीक है, दूसरा मानसिक इकाई, तो ये राइट हो जाएगा। तीसरा आधारीय इकाई, जिससे कि कोई जीव बनता है, अधिकतर कोशिकीय लेवल या कोशिकीय स्तर की बात कर रहे हैं तो ये भी गलत हो जाएगा। और चौथा है सभी इकाइयाँ, तो ये भी गलत हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हमारा होगा सेकंड, फर्स्ट थर्ड फोर गलत हो जाएगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।